आज के हमारे इस वीडियो का टोपिक डिफ्रेंस बिट्विन PCC और MCC पैनल मतलब कि PCC और MCC पैनल में क्या अंतर होता है तो दोस्तों बिना वीडियो को ज़्यादा लंबा की अगर मैं आपको डायक्ट इसका जवाब बताऊं तो आप इनके फुल फॉर्म से ही इनके यूजर को समझ पाएंगे MCC का अप जो पूरा नाम होता है वो होता है हमारा Motor Control Center और वहीं हमारे PCC का पूरा नाम होता है Power Control Center लेकिन दूसलों इसका पूरा नाम पता चलने के बाद भी कई सारे कोशन कई सारे confusion हम सबी के मन में रहते हैं क्योंकि कई की सबसे पहले आता हैं सबसे पहले हमारी इंड़ेस्ट्री के अंदर जो एक Mane Panel होता है उस Mane Panel होता है अब दूसर यह जो Mane Panel होता है इस Mane Panel को इंडरेस्ट्री के नर जिस नाम से बोला जाता है वो बोला जाता है हमारा M P D B मतलब कि Mane Panel distribution board लेकिन दोसों यहाँ पर आपको एक बात का ध्यांग ना है कि सभी industry के अंदर आपको इस panel को man panel बोलते में नहीं दिखेंगे कहीं सारी industry के अंदर तो इसे MPDB ही बोलेंगे लेकिन इसके अलवा कुछ industry के अंदर से PDB बोल देंगे मतलब कि power distribution board भी इसके अलवा कहीं सारी industry के अंदर इसे PCC पैनल भी बोल देंगे लेकिन दोसों जैसा कि हम सभी को पता है कि हमारे पहले वाला पैनल है यह हमारा man panel है क्योंकि यह transformer के बाद में number one पे लग रहा है और इसी की मदद से हमारी industry के अंदर पूरी पैनल होते हैं उसके अंदर क्या होते कहीं सारे अध्या अलग अलग section बने रहते हैं मतलब कि यह जो पूरा ह्या यह पूरा हमारे एकी पैनल बोड रहे है लेकिन इसके अंदर का है यह हमारे हमारे क taraf बाराव चलाने उसके नुसार हमारे समय सकते कि कुछ इस प्रकार का एक In Scientology जोड दिया अब बार ये man panel है, इससे हमने पहले feeder से क्या क्या है, हमने एक panel को जोड़ा, जिसको हमने नाम दे दिया PCC1, इसके बार में हमने क्या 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 है, जो दूसरा feeder है, जो हमारे दूसरे नमर का feeder है, इससे हमने क्या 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 एक और panel को जोड़ दिया, इसको हमने नाम दे दिया MCC1, इसके बार में हमने क्या किया यह तीसरा फीडर है इससे हमने एक और पैनल को जोड़ा इसको नाम दिया हमने MCC2 इसके बार में हमने क्या क्या हो सकता है हमने चौता फीडर लिया इससे हमने जोड़ दिया एक LDP पैनल अभी के लिए हम नहीं क्या किया हमारा मैन पैनल है इस मैन पैनल पर टोटल चार फीडर पर हमने चार अलग अलग पैनल जो दिये इसके बाद में मुदारण के लिए एक और लेलते हैं यह पांच वे फीडर से हमने एक और पैनल को जोड़ दिया यह हो सकता है हमारा APFC पैनल जो होता है हमारा automatic power factor controller पैनल इसके अलगा हम नेक जोड़ सकते है solar पैनल इसके अलगा जोड़ सकते है automation मतलब कि हमारे पास में कहीं सारी पैनल होते हैं लेकिन अभी हम वीडियो के अंदर जो मैन बात करें वह करें हम PCC और MCC पैनल के उपर अभी तक हमने क्या समझा अभी हमने यह समझा कि आखिर कर PCC पैनल और MCC पैनल को किस जगह जोड़ा जाता है हमारी इंडेस्ट्री मों किस जगह लगे रहते हैं लेकिन अब यह PCC पैनल और MCC पैनल है इसके अंदर तो हमारी supply आ गई लेकिन इसके output से हम क्या करते है तो जैसा कि मैंने आपको static बता है कि ह अगरे इसके पैनल होता है यह PCC पैनल भी आपको देखने में इसी तरीकि के का मिल सकता है HERE मोटर को क्कारने है यह ज़्यादा कर आपको MCC पैनल में देखने को मिलेंगे जैसे उधायां के लिए माल लिए कि अगर यह हमारा MCC पैनल है तो इसके अंदर जब आप इसके फिडर पर जाओगे तो आप देखोगे इसके फिडर पर क्या होगा यहां पर आपको कहीं सारे स्टार देखने को मिल सकता है इसके फिडर के अंदर या फिर यह भी हो सकता है कि इस फिडर से हम आगे सप्लाई दे रहे हो और आगे हमने स्टार जोट रखा हो हमारी जो मोटर इस मोटर के पास में हमने को स्टार जोट रखा हो ऐसा भी हो सकता है लेकिन हमारा मैन कोश्चन क कि अखिरकर MCC panel का काम क्या है MCC panel का काम यह है यह panel हमारे motor को supply देने में युपयोग में लिया जाता है अब दोसरों यहाँ पर आपको एक बात और ध्यान रहे है ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप सिर्फ MCC panel से ही motor को supply दे सकते हो आप चाहो तो PCC panel से भी दे सकते हो आप चाहो तो हमारे man panel से भी दे सकते हो क्योंकि सबी के अंदर हमारी supply तो सेम है हमारी जो motor उस motor को क्या चीए हमारी motor को तो 415 गुल्डिक चाहिए वो motor हमारी चल जाएगे उसको किसी चीज़ से मतलब नहीं कि वो किस panel से आ रही है लेकिन हम क्या करते है हमारी industry के अंदर कहीं सारी motor लगी रहती एक दो motor तो होती नहीं है अब हम क्या करते है हमारी सभी motor को अच्छे से व्यवस्थित करने के लिए अच्छे से control करने के लिए हम सिर्फ एक अलग separate panel मना जीते है सिर्फ motor के लिए क्योंकि industry के अंदर सभी ज़्यादा उप्योग क्या होता है वह हमारी motor यह होती है तो इसलिए हम motor के लिए एक अलग section मना जीते है motor को separate कर देते है जिसके करने कभी भी हमको motor को control करना होता है तो हमें पता है कि उसके लिए एक अलग से separate panel है हम डैक उसके पास चले जाते है और वहीं से हमारे motor का काम कर लिते है लेकिन वहीं दूसरे case में दूसरा हम PCC panel की बात करें हो सकता है आपके industry में compressor लग रहा हो हो सकता है आपके industry में EOT crane लग रही हो इसका अलएव हो सकता है कि i.o.t क्या है cooling tower लग रहा हो तो हमे जैसा कि बता इंडिस्टिह पहुते हैं दूसरे चीजे लग रही हो और हमार जो PCC पैनल होता है, इसका नाम होता है Power Control Center, और इसको जो उप्योग ले जाता है, वो हम लेते हैं हमारी कई जगे पर अलग अलग जगे पावर भेजने के लिए, तो दोसों उमीद है कि आज के इस वीडियो के माध्यम से, आपको PCC पैनल, MCC पैनल क्या होता है, इनम सकते हैं, इलेक्टिक लिए बसन कते हैं, आज मैं चैनल को सब्सक्राइब कर लिए, आज के लिए इतना ही धन्यवाद